कमाल आर खान के निशाने पर कई कलाकार रहते हैं इस बार क्यार के ने कंगना रनौत की निजी जिन्दगी पर एक बड़ा आरोप लगाया है कंगना रनौत का नाम उन्होंने लव जिहाद से जोड़ दिया है क्यार के ने दावा किया है कि कंगना रनौत इमरान नाम के एक ल कंगना रनाओत इमरान खान नाम के एक शक्स को डेट कर रही है कंगना रनाओत इमरान खान नाम के एक शक्स को डेट कर रही है इस लड़के के साथ कंगना रनाओत की दो फोटो भी पोस्ट की है देर रात 8 बजे क्यारके ने ये पोस्ट शेयर किया और फिर अचानक से क्यारके ने इसे डिलेट भी कर लिया ट्विटर पर एक्ट्रेस राधिका आप्टे को बॉइकॉट करने को लेकर ट्रेंड चलना है चौकाने वाली बात तो यह है कि ना ही राधका आपटे की कोई फिल्म रिलीज हुई है और ना ही किसी प्रोजेक्ट को लेकर वो चर्चा में चल लही है इसका कारण तो कुछ और ही है रादका आप्टे पर भारती सब्विता को चोट पहुचाने को लेकर भी कई तरह की बाते की जा रही है रादका की ये तस्वीर काफी चर्चा में है और सुबह सही सोशल मीडिया पर लगातार वाइरल हो रही है रादका आप्टे ने वेब सिरीज में भी कई बार ऐसे सीन्स दिये हैं जिसको लेकर लोग लगातार पोस्ट कर रहे हैं दरसल रादका आप्टे पर अश्लीलत फैलाने का आरोब लगाते हुए सोशल मीडिया पर लोग उनको जम कर खरीखोटी सुना रहे हैं अलाकि इस मामले को लेकर रादका आप्टे की तरफ से किसी तरह का बयान सामने नहीं आया है लोग अपने इत्री को बाइकॉट करने की मांग कर रहे हैं अच्ट्रेस अमीशा पटेल अकसर अपने बोल्ड अंदाज की चलते सुर्खियों में रहती हैं आज कल वे बैक टू बैक धेर सारी बिकनी और सैक्सी फोटोज इंस्टाग्राइम पर शेयर कर रही है साथ ही बोल्ड वीडियो भी सोशल मीडिया पर उनकी देखने को मिलती है अमीशा पटेल इन दिनों बेशक फिल्मों से दूर हो लेकिन अपनी बोल्डनेस वाले अवतार के चलते वो आज भी टॉप एक्ट्रेस को फेल करती है सोशल मीडिया पर अमीशा पटेल के लाखो फैंस है जो उनकी तस्वीरों को पसंद करते हैं और उनकी सोशल मीडिया पर तारीफ भी करते है हाल में ही अमीशा पटेल की फिल्म गदर एक प्रेम कथा को 22 साल पूरे हुए इसका celebration एक्टरस ने सोशल मीडिया पर भी किया अमिशा ने साल 2000 में फिल्म कहो ना है प्यार है से बॉलिवुड में डेब्यू किया था इस फिल्म में रितिक रोशन के अपोजेट अमिशा ने काम किया और फिल्म दर्शकों के बेच खोब लोग प्रिये हुई थी अमिशा पटेल का नाम बेशक बॉलिवुड फिल्मों के सफर में कई अभी नेताओं के साथ जुड़ा हो लेकिन पैतालिस की उम्र में भी अमिशा अभी भी कुवानी है सल्मान खान और कैटरीना कैफ स्टार फिल्म टाइगर 3 की शूटिंग जोर शोर से जारी है मुंबई में शूटिंग खतम करने के बाद फिल्म की टीम 18 अगस्त को रूस के लिए रवाना होगी रिपोर्ट्स की माने तो आधित चोपला ने पूरी टीम के लिए एक जम्बो चाल्टर बुक किया है फिल्म का इंटरनेशनल शेडियूल रूस के साथ शुरू किया जाएगा इसके बाद 6 अलग-अलग इंटरनेशनल लोकेशन पर शूटिंग होनी है फिल्म का इंटरनेशनल शेडियूल 45 दिनों का रखा गया है सबसे पहले पूरी टीम रूस पहुचेगी जहां कुछ high octane action sequence की shooting की जाएगी फिल्म के निर्देशग मनीश शर्मा इस schedule के लिए पिछले कुछ महीनों से तयारी कर रहे थे वहीं आदित चोपला भी international schedule को लेकर पूरी सावधानी बरत रहे है फिल्म से जुड़े सूत्रों के नुसार Tiger 3 के international schedule के लिए सल्मान और कैटरीना सबसे पहले रूस में high octane sequence की shooting करेंगे और फिर उसके बाद वे तुर्की और आस्ट्रिया रवाना होंगे फिल्म की shooting काफी बड़े स्तर पर की जा रही है तमिल अभिनेता आनंद कर्नन की मौत हो गई है वे 48 साल के थे कर्नन पिछले काफी लंबे वक्त से कैंसर से जूज रहे थे उनके करीबी दोस्त और निर्देशक वेंकट प्रभू ने सोशल मीडिया के जरिये आनंद कर्नन की मौत की जानकारी दी है प्रभू ने ट्वीट किया कि एक बेहतरीन दोस्त बेहतरीन इंसान अब नहीं रहा उन्होंने आनंद की तस्वीर साजा करते हुए अपनी सवेदनाएं व्यक्त की आनंद 1990 के दशक के लोग प्रिया भी नेता थे उन्होंने कई लोग प्रिये तमिल शो होस्ट किये उन्होंने करियर की शुरुआत सिंगापूर वसंतम टीवी से एक्टर और होस्ट के तौर पर की थी इसके बाद सन म्यूजिक के साथ उन्होंने वीडियो जौकी के तौर पर काम किया फिल्मकार वेंकर प्रभू ने उनके साथ सरोजा फिल्म में काम किया है आनन्द की मौत से तमिल फिल्म इंडस्टी में शोक की लहर है